तो नमस्कार दोस्तों, मैं दिल्ली से Shubham स्वागत करता हूं आप सभी का इस नई video में। जैसे कि आज मैं आपको बताने वाला हूं phone के अंदर जो RAM है उसे कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, क्या यह सच है या फिर झूठ है। जैसे कि मेरे phone में अभी चार जी बी RAM है, जैसे मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ, सेटिंग में आके ऑल स्पेसिफिकेशन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं चार जी बी RAM है। आपने बहुत सारी यूट्यूब पे video देखी होगी कि आप चार जी बी है तो आठ कर लो, बारह कर लो, सोलह कर लो, मतलब बहुत सारी आपने वीडियोस देखी होगी। क्या यह सच है और किस तरीके से काम करता है ये मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ कि यह वर्क करता भी है या फिर यूँ ही बस बता दिया जाता है लेकिन वर्क नहीं करता और phone को स्लो कर देता है। तो गाइस ऐसा कुछ नहीं है, ये एक तरह से वर्क करता है। मैं आपको समझाऊंगा, पहले आपको ये समझना पड़ेगा इस चीज़ के लिए कि RAM क्या होता है और RAM कैसे वर्क करता है, ठीक है गाइस। तो इसके लिए आपको जो है, जैसे आपके पास चार चौंसठ हो या तीन बत्तीस हो, जो भी हो आपके पास, आपके जो है इंटरनल या फिर एक्सटर्नल में स्पेस होना चाहिए, क्योंकि जब आपका जो वो है, आपका जो क्या कहते हैं इसे मेमोरी कार्ड है या इंटरनल स्टोरेज है, वो RAM की तरह यूज़ करेगा आपका phone. तो आपको जो है RAM, जो आपका जो इंटरनल स्टोरेज है वो RAM की तरह यूज़ होगा और वो थोड़ा फिल हो जाएगा, मतलब फुल हो जाएगा, मतलब कि वो जो है स्पेस ले लेगा। मेरे बात आप समझ रहे होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपको। तो इसमें थोड़ी सी स्पेस होनी चाहिए आपको, जैसे जितनी जीबी आप उसे यूज़ करोगे, चार जी बी RAM बढ़ाओ या दो जी बी RAM बढ़ाओ, तो वो यूज़ मतलब उतनी जीबी आपकी जो है इंटरनल या एक्सटर्नल में से भर जाएगी, उतनी जीबी वो जो आपका जो मेमोरी में स्पेस है वो RAM की तरह यूज़ होने लग जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको समझाता हूँ पहले RAM जो ये जो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होगी जो आपके जो स्पेस है आपके मेमोरी या फिर एसडी कार्ड में जो भी है आपके पास इंटरनल या एक्सटर्नल जो भी है, उसमें जो RAM है, सॉरी उसमें जो स्टोरेज है उसे RAM में कन्वर्ट करने के लिए एक ऐप की ज़रूरत होगी। तो गाइस पहले मैं आपको ये समझा दूं ये किस तरीके से वर्क करता है। तो चलिए चलते हैं ब्लैंक पेज पे और आपको समझाते हैं। तो गाइस जैसे कि मैं आपको बता दूं, आपको मैं एक एग्जांपल देता हूं, बहुत प्यारा बहुत ही ईजी सा एग्जांपल दूंगा। जैसे कि अपन के पास ये चार जी बी RAM है, ठीक है, एक मिनट, ये चार जी बी RAM है अपन के पास, दो तीन एक ये चार। तो अब मान के चलिए मैंने व्हाट्सअप ओपन किया, तो ये वाला जो व्हाट्सअप है अपना, ये व्हाट्सअप इसमें चला जाएगा, ठीक है। फिर हमने क्या किया, फेसबुक ओपन किया, तो वो फेसबुक भी इस वाले RAM में चला जाएगा। अब मान के चलिए चार से पाँच ऐप ये लोड ले सकता है। उसके बाद अदर ऐप हम जो ओपन करेंगे तो वो ऐप यहाँ हो जाएगा और इसका सारा डेटा इस वाले में चला जाएगा, ठीक है गाइज। जैसे कि मान के चलिए इसका सारा डेटा इसमें चला जाएगा, इसमें भी तीन चार ऐप आ जाएगी, फिर ये वाला दो जी बी RAM फुल हो जाएगा, फिर चौथे में चली जाएगी, फिर पाँचवें में चली जाएगी। ऐसे करते करते ये सारा फुल हो जाएगा। फिर जो है जो हम एक्चुअल जो वर्चुअल RAM यूज़ करेंगे वो हमारा इतना बड़ा स्टोरेज है, ये हमारा वर्चुअल रैम में यूज़ होगा। ठीक है गाइस, अब जो होगा, जैसे कि मान के चलिए हमने ये सारी ऐप यूज़ कर रहे हैं, व्हाट्सअप और फेसबुक को अभी बंद कर रखा है, तो अगर हम कोई दूसरी ऐप ओपन करेंगे तो ये होगा जो व्हाट्सअप और फेसबुक का डेटा है वो इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा, फेसबुक प्लस व्हाट्सअप का। और जो हम न्यू ऐप ओपन करेंगे, जो हमारा न्यू ऐप होगा वो जो है इसमें आ जाएगा, अपना जो है इसके अंदर आ जाएगा। और जैसे ही हम इसको क्लोज़ कर देंगे, वापस यहाँ से जो है हमारा डेटा इसमें ट्रांसफ़र हो जाएगा इसके अंदर, इस वाले रैम के अंदर। सेम टू सेम ऐसी प्रोसेस होगा, चाहे इसमें जाए या फिर इसमें जाए, मतलब जिस चीज़ का काम नहीं होगा वो कन्वर्ट होके इसमें आ जाएगा, और जैसे ही हम उसे क्लोज़ कर देंगे वापस ही उसमें हो जाएगा। मतलब ये जो है आप समझ गए होंगे, जो भी रैम है जब उसको मतलब ऐसा लगा कि बहुत सारी चीज़ें आ गई तो वो कन्वर्ट करके इसमें डाल देगी। जैसे ही उसका काम ख़त्म हो जाएगा फिर से वो मतलब ये जो काम प्रोसेस होगा वो बहुत फास्ट होगा, वो वापस से इसमें आ जाएगा, जिससे हमें पता नहीं चलेगा और हम जो कोई भी काम करेंगे तो बहुत ही स्मूथ होगा। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि रैम और जो हमारी वर्चुअल रैम है वो किस तरीके से काम करती है। तो चलिए गाइस, अब हम बात करते हैं कैसे ram को बढ़ाना है, ram को इंक्रीज़ करना है। ठीक है गाइस, तो आपको इसके लिए स्वैप नो रूट की एप्लीकेशन की नीड होगी। ठीक है, आपको यहाँ पे ओके कर देना है, नो इंटरनेट कह रहा है, आपको इंटरनेट दे देना है। ठीक है, मैं डेटा ऑन कर देता हूँ और स्वैप नो पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है गाइस, तो जैसे ही ओपन हो जाता है, यहाँ पे 512 लिखा हुआ है। देखो एक जी बी रैम में एक हज़ार चौबीस एम बी होती है, उस हिसाब से आपको बढ़ाना है। तो मैं आपको बता दूं, आपको जितनी जी बी रैम बढ़ानी हो उसको एक हज़ार चौबीस से आपको गुना कर देना है। जैसे एक हज़ार चौबीस है, ये एक जी बी हो गया, मान के चलिए आपको चार जी बी बढ़ानी है तो इंटू में फोर दे देना है। आपको जितना बढ़ाना हो उतना आपको फोर दे देना है, तो ये आपका चार हज़ार छियानवे हो जाएगा। तो आपको अपने चार हज़ार छियानवे को यहाँ पे लिख देना है, चार हज़ार छियानवे। ठीक है गाइस, चार हज़ार छियानवे लिख देना है और क्रिएट स्वैप पे कर देना है। मान के चलिए एग्जांपल में मैं आपको ज़्यादा बढ़ा के दिखाता हूँ। मान के चलिए एक हज़ार चौबीस है और मैं यहाँ पे इसे इंटू में मान के चलिए मैं आठ जी बी रैम बढ़ाता हूँ। ठीक है, is equal to sorry into eight is equal to आठ हज़ार एक सौ बानवे। ठीक है गाइस, ये हमारा एम बी में हो गया, लेकिन ये जो है हमारा जो पूरा टोटल है, ये जो एक हज़ार चौबीस हमने इंटू किया है तो ये हमारा आठ जी बी हो गया। ठीक है, अब हम इसे क्रिएट टू स्वैप पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे एक ऐड दिखाएगा हमें, हमें ऐड को देख लेना है। ठीक है गाइस, ऐड देखने के बाद ये रन होगा। तो मैं आपको बता दूं, आपको ये ऐड जब तक आप नहीं देखेंगे तब तक ये जो है आगे का प्रोसेस नहीं होगा, तो इसके लिए आपको ऐड देखना होगा।
तो आप इस ऐड को यहाँ से क्रॉस कर देंगे। जब तक ये टाइमर दिखा रहा है तब तक आपको क्रॉस नहीं करना है। जैसे टाइमर ख़त्म हो जाए तो आप इसे यहाँ से क्रॉस कर सकते हैं। इसका आप जो है प्रीमियम वर्जन भी ले सकते हैं, लेकिन कोई ज़रूरत नहीं है। जब ऐसे हमारा काम हो रहा है तो आप इसे येस कर देंगे तो ये जो है क्रिएटिंग होने लगे आपके फाइल के अंदर। मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ अभी आपका स्पेस कितना है। अभी आपका यहाँ पे अट्ठावन है, जैसे मेरा अट्ठावन दिख रहा है। तो अब आप थोड़ी देर के बाद, फ्यू मिनट के बाद देखेंगे तो वो वहाँ पे जाके बढ़ जाएगा।
टाइम लगे उतना टाइम देना है आपको, क्रॉस नहीं करना है, ना ही बैक करना है। दस मिनट पाँच मिनट जितना भी लगे, खैर इतना नहीं लगता है, वो phone पे डिपेंड करता है कौन सा RAM लगा है उसमें। तो जितनी देर उसे इसे लगती है आप इसे उतनी देर दें। तो हम यहाँ पे थोड़ी देर वेट कर लेते हैं। तो गाइस मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं स्वैप फाइल सक्सेसफुली क्रिएटेड, आपको ओके कर देना है। और इसकी कुछ सेटिंग्स है, उसको आपको कुछ सेटिंग्स करना है। आपको इस ऐप पे क्लिक करके रखना है और यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो स्टोरेज है आठ जी बी यूज़ हो रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। आपको यहाँ पे ऑटो स्टार्ट कर देना है। गाइस ये जो आपका आठ जी बी है ये RAM में यूज़ हो रहा है, ठीक है गाइस। आपको यहाँ पे ऑटो स्टार्ट कर देना है, नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन येस रखना है और यहाँ पे बैटरी सेवर जो है इस पर आपको नो रिस्ट्रिक्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है, जिससे कि आपको जो बैटरी सेवर लगाएंगे तो इससे आपको कोई इफेक्ट इस ऐप पे नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मैंने लगा दिया है और ऑटो स्टार्ट पे क्लिक कर दिया है और यहाँ से आपको इस ऐप को लॉक कर देना है। अभी मैंने इसे लॉक कर रखा है, ठीक है गाइस। यहाँ पे आप देख जैसे देख सकते हैं लॉक कर रखा है, इस पर क्लिक करके इसे लॉक कर देना है। अभी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो अनलॉक हो जाएगा। अब मैं आपको फाइल मैनेजर में ले जाता हूँ। पहले कितना कम हमारा स्पेस भरा हुआ था, अब ज़्यादा है। तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारा phone लैग करेगा, अब हमारा phone बहुत ही स्मूथ चलेगा। जैसे कि आप कोई सा भी बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन करेंगे तो वो जो है आपका वो क्रैश नहीं होगा, एकदम स्मूथ चलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं पहले से कुछ ज़्यादा ही स्मूथ चल रहा है मेरा phone. मेरे को अभी लग रहा है कि मतलब पहले जैसे चल रहा था उससे ज़्यादा अच्छा चल रहा है। तो आप इस तरीके से अपने RAM को बढ़ा सकते हैं। तो गाइस लास्ट में आपको फिर से एक डायग्राम पे समझा देता हूँ ये किस तरीके से आपका जो वर्चुअल RAM है ये वर्क करता है।
देखिए ये किस तरीके से वर्क करता है।
ठीक है,
जैसे कि अपन के पास चार RAM है, दो तीन, ये थोड़ा ज़्यादा बड़ा हो गया, एक मिनट यहाँ ले लेते हैं चार, ठीक है। तो अब कैसे वर्क करेगा ये, जैसे कि आपने बहुत सारी एप्लीकेशन ओपन करी, ठीक है, चारों जी बी RAM फुल हो गया। तो आपने यहाँ पे एक ये जो आपने वर्चुअल बढ़ाया होगा, इसमें जो है जब आपका जो सबसे पुराना वाला ऐप का डेटा होगा वो ट्रांसफ़र होकर तुरंत ट्रांसफ़र होकर तुरंत इसमें आ जाएगा। और जो आप न्यू एप्लीकेशन ओपन करोगे वो इसके अंदर इसके अंदर रन होने लग जाएगा। जैसे ही आप उसको बंद करके पुराना वाला एप्लीकेशन ओपन करोगे वो रीडायरेक्ट इसमें हो जाएगा। किसमें हो जाएगा? वो पुराना वाला एप्लीकेशन रीडायरेक्ट इसमें आ जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा, इतना जल्दी हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो ये रीडायरेक्ट होके इसमें आ जाएगा।
इसका मतलब आप ये घबराइएगा मत कि हमारा जो स्टोरेज फुल हो रहा है इसलिए हमारा phone लैग करेगा, नहीं, वो जो आपका स्टोरेज फुल हो रहा है वो RAM की तरह वर्क कर रहा है, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ बहुत ही स्मूथ तरीके से वर्क कर रहा है, कितने अच्छे से। जैसे मैं गैलरी ओपन करता हूँ तो बहुत अच्छे से ओपन भी हो रहा है और ये हो रहा है, ठीक है गाइस, क्योंकि गैलरी की फ़ोटोज़ नहीं दिखेगी, मैंने प्राइवेसी लगा रखी है।
मान के चलिए क्रोम में चलते हैं तो क्रोम भी बहुत ईजिली ओपन हो जा रहा है। ठीक है गाइस, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कोई लैग नहीं हो रहा, बहुत अच्छा चल रहा है। तो आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी और आपको समझ में आ गया होगा आप किस तरीके से RAM बढ़ाएं और क्या है इसकी सच्चाई, कौन सा RAM बढ़ता है। तो मैं आपको सेटिंग में जाके दिखा दूं, ये वाला RAM नहीं बढ़ेगा, आपका जो वर्चुअल RAM होगा, क्योंकि वो आपके स्पेस को यूज़ करेगा। यहाँ पे जितनी RAM दिखा रही थी आपको उतनी RAM होगी। ठीक है गाइस, तो आई होप आपको video में समझ आ गया होगा जो मैं आपको समझा रहा हूँ, जो RAM हो किस तरीके से वर्क करता है और आपका phone में RAM किस तरीके से आप बढ़ा सकते हैं। बस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे किसी अगली video में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।